दोस्तों, क्या आपको पता है प्रतिदिन सुबह मेथी का पानी पीने से व्यक्ति के अंदर डायबिटीज़ की समस्या खत्म हो जाती है। दूसरा टिप्स, नीम एक बहुत अच्छा कंडीशनर है। इसकी पत्तियों को पानी में उबालकर उसके पानी से बाल धोने से रूसी और फंगल जैसी समस्याएं खत्म होती हैं। तीसरा टिप्स, खराटों से निजात पाने के लिए रोज़ सोने से पहले एक गिलास गुनगुना पानी पीना चाहिए। इससे सांस की नली खुलती है और खराटों से हमें निजात मिलती है। चौथा टिप्स, नहाते समय पूरी बॉडी पर साबुन नहीं लगाना चाहिए, इससे स्किन ड्राई होती है। जहां ज़्यादा पसीना आता है वहां साबुन लगाना काफ़ी है। पांचवा टिप्स, तेज़ी से वजन घटाने के लिए शहद लगाकर मूली खाएं। मूली के सलाद में नमक और नींबू मिलाकर प्रतिदिन खाएं। खाने में मेथी की पत्तियों का प्रयोग करें। छठा टिप्स, दो चम्मच दूध में चुटकी भर हल्दी मिलाकर रात को सोने से पहले चेहरे पर मसाज करें। यह रंग निखारने के साथ साथ आपकी स्किन को हेल्दी और ग्लोइंग व चमकदार भी बनाता है। सातवां टिप्स, चावल का ज़्यादा सेवन करना शुगर के मरीजों के लिए अत्यधिक नुकसानदायक साबित होता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि चावल में ग्लूकोज की मात्रा बेहद अधिक होती है। आठवां टिप्स, पूरे दिन में छः से सात चम्मच से ज़्यादा मीठा नहीं खाना चाहिए। अगर आप डायबिटीज़ से बचना चाहते हैं तो आपको शहद या फिर गुड़ या फिर मिश्री का सेवन करना चाहिए। नौवां टिप्स, यदि आप अच्छी नींद लेने के बाद भी थका थका सा महसूस करें तो आपके शरीर में पानी की कमी है, इसलिए जब भी आप सोकर उठें तो थोड़ा पानी जरूर पिएं। दसवां टिप्स, चेहरे के कील मुहासों को दूर करने के लिए शहद में नींबू का रस और एलोवेरा जेल मिलाकर लगाएं। इससे चेहरे के कील मुहासे कुछ ही दिनों में दूर हो जाएंगे और आपके चेहरे की रंगत बढ़ेगी। ग्यारहवां टिप्स, रिफाइंड ऑयल को मौत का तेल कहा जाता है। रिफाइंड तेल के बजाय हमें तिल के तेल, सरसों के तेल, मूंगफली का तेल या नारियल के तेल का प्रयोग करना चाहिए, क्योंकि रिफाइंड तेल में बहुत सारे केमिकल होते हैं जो हमारे शरीर को नुकसान पहुंचाते हैं। बारहवां टिप्स, यदि आपका शरीर दुबला पतला है तो दूध के साथ अंजीर खाएं। अंजीर के साथ दूध पीना शरीर के लिए बेहद अधिक फायदेमंद होता है। तो दोस्तों, आपको हमारी वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में मैसेज कर कर जरूर बताएं। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को like और शेयर जरूर कीजिए और हमारे चैनल को भी SUBSCRIBE कीजिए। सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए। धन्यवाद दोस्तों।